Hello guys, welcome back to my new blog. आप लोग कैसे हो? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो गाइस आज हो रहा है, मीन्स आज फ्राइडे का दिन है और दोपहर का टाइम हो रहा है और सुबह मैं व्रत को तोड़ ली, मीन्स नमक खा लिए हम लोग। तो सुबह मैं खाना बनाई थी, चावल दाल सब्जी ये सब मैं बनाई थी। तो सुबह कुछ भी मूड नहीं था वीडियो शूट करने का, तो मैं बनाई नहीं वीडियो। और आप लोग को पता ही है कि व्रत के बाद कुछ करने का मन नहीं होता है। और हस्बैंड को भी जाना था ऑफिस, तो मैं फटाफट से बनाई और उनको लंच भी दी और वो चले गए। फिर दोपहर में मैं सोची थोड़ा सा आप लोग के साथ बात कर लूँ, क्योंकि मैं अभी नहा वहा के खा के थोड़ा सा रेस्ट कर रही थी। थोड़ा सा जो है ना अच्छा लगता है जब रेस्ट करो ना व्रत के बाद। तो तो मैं थोड़ा सा रेस्ट कर रही थी, तो थोड़ा सा मुझे अच्छा फील हो रहा है। तो मैं सोची चलो वीडियो बनाती हूँ और आप लोगों से बात करती हूँ। तो गाइस आप लोग सोच रहे होंगे कि मुझे क्या हुआ था। मुझे एक्चुअली जो है ना तबीयत अभी भी ठीक नहीं है, पहले से फिर भी बेटर है। मुझे जो है ना खांसी हो गई थी। ये जो मौसम बदल रहा था ना, कभी सर्दी, ये कभी बारिश, कभी धूप, इस वजह से जो है ना मुझे खांसी हो गई और ये खांसी जो है ना ठीक ही नहीं हो रही थी। मैं मेडिसिन खा रही थी फिर भी कुछ फ़र्क नहीं पड़ रहा था, लेकिन अब थोड़ा सा मैं बेटर फील कर रही हूँ, पहले से ठीक है, तो मैं वीडियो बना पा रही हूँ। नहीं तो वीडियो बनाना भी मुश्किल था और वॉइस ओवर भी करना मुश्किल था, क्योंकि बहुत ज़्यादा खांसी हो रही थी। तो इसीलिए मैं वीडियो नहीं बना पा रही थी और वीडियो अपलोड भी नहीं कर पा रही थी, मीन्स शॉर्ट वीडियो भी मैं नहीं डाल पा रही थी, क्योंकि मुझे कुछ करने का मन नहीं हो रहा था। जब तबीयत ख़राब होना तो कुछ भी करने का मन नहीं होता है। तो चलिए पहले दिखाती हूँ कि किचन में क्या-क्या बना है आज।
दोस्तों देखिए दोपहर का टाइम हो रहा है और लक्ष्य जो है ना खाना खा रहा है। सब कोई खाना खा चुके हैं। इसे टीवी देखने के चक्कर में भूख ही नहीं लगती है, ज़बरदस्ती में खाना दी हूँ तो खाना खा रहा है। और देखिए खाना में बना था दाल और कच्चा केला की सब्ज़ी, जो कि मुझे बहुत पसंद है, और घिया की सब्ज़ी बनाई थी, और कुछ खीरा और मूली सलाद में कट कर ली थी, और चावल बनाई थी। बस यही मेरा खाना था, यही सिंपल सा खाना। मैं हम, हम लोग हमेशा सिंपल ही सादा ही बनाते हैं खाना, क्योंकि ऐसे भी व्रत के बाद कहते हैं कि खा सादा ही खाना चाहिए। और ये देखिए मूली और खीरा है, और चावल ख़त्म हो चुका है, थोड़ा बहुत ही चावल बचा है क्योंकि सब कोई खा चुके थे, और सब्जी वगैरह बचा हुआ है तो हम लोग शाम को खा लेंगे। और देखिए रिया भी पढ़ाई कर रही है, इसका पेपर है, होने वाला है, मीन्स पेपर है, तो इसी वजह से ये पढ़ाई में है। और लक्ष्य उधर टीवी देखता रहता है पूरा दिन।
दोस्तों व्रत के बाद जो है ना कुछ मन होता है चटपटा नमकीन खाने का, और क्या आप लोग को भी ऐसा फील होता है क्या? मुझे तो ऐसा लगता है, खासकर व्रत के बाद। और अभी तो हम लोग बाहर का कुछ खा नहीं सकते हैं क्योंकि लहसुन प्याज हम लोग को खाना है नहीं। तो मैं सोच रही हूँ कुछ घर में ही बनाती हूँ कुछ चटपटा जैसा, जो कि बच्चे लोग भी खा लें और मैं भी खा लूँ।
और कुछ हेल्दी जैसा ही कुछ मैं बनाऊंगी। और तो चलिए आप लोग वीडियो में कंटिन्यू रहिएगा, मैं क्या बनाने वाली हूँ आप लोग को पता चलेगा, लेकिन बहुत कुछ टेस्टी ही बनाने वाली हूँ।
और यहाँ पर देखिए मैं सोची नाश्ता बनाऊँ, इसके पहले याद आ गया कि मैं नेबलाइज ले लेती हूँ, क्योंकि डॉक्टर ने बोला है नेबलाइज लेने से जल्दी ठीक होगा और रिलीफ भी होगा जल्दी। तो मैं लेती हूँ रोज़ दिन रात, लेकिन अभी मैं थोड़ा सा आप लोगों को दिखा रही हूँ कि मैं नेबलाइज लेकर ही ठीक की हूँ। मेडिसिन भी दिया है डॉक्टर ने, मेडिसिन भी खा रही हूँ। और ये देखिए फिर मैं जब किचन आई बनाने के लिए, देख रही हूँ किचन पूरा फैला पड़ा है। मैं सोची पहले किचन सफाई कर लेती हूँ, फिर बनाऊँगी तो अच्छा लगता है, नीट एंड क्लीन हो जाएगा किचन। तो मैं सारा बर्तन वगैरह सफाई कर रही हूँ। दोस्तों किचन में तो काम हो ही जाता है, किचन जब जाओ तो दुनिया काम दिखता है, ऐसे लगता है कुछ काम नहीं है। तो मैं सारा किचन क्लीन करके आलू जो है ना, चार आलू ली हूँ, चार आलू का ही बनाऊँगी नाश्ता। तो इसको अच्छे तरीके से धो रही हूँ, धोने के बाद कुकर में चढ़ा दूँगी। फिर इधर जो भी मेरा किचन का पेंडिंग काम है वो मैं सारा काम कर लूँगी, फिर थोड़ा सा रेस्ट करूँगी, तब तक इधर सीटी देगा आलू में। और देखिए यहाँ पर किचन क्लीन हो गया है, आलू भी चढ़ा दी हूँ कुकर में बॉयल होने के लिए। बस दो सीटी में बॉयल हो जाएगा, दो या तीन सीटी में। एक सीटी तेज पे लगाती हूँ और दो या एक सीटी कम पे लगाती हूँ। देखिए आलू बॉयल्ड हो गया था, तो मैं दो आलू का ही बना रही हूँ नाश्ता। तो दो आलू को छील के कट कर लिया है, फिर इसमें डाली हूँ नमक, बारीक कटा हरी मिर्च, अदरक, साबुत जीरा और थोड़ा सा कुट्टू का आटा मैं डाली हूँ। इसमें पानी डाल के इस तरीके से कोट कर रही हूँ ताकि आलू के चारों तरफ अच्छी तरीके से ये आटा कोट हो जाए। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के, इकट्ठा ज़्यादा पानी नहीं डालना है। फिर इसे मैं तल रही हूँ और तलना भी है, एटी परसेंट ही कुक करना है, मीन्स पूरा ब्राउन नहीं करना है क्योंकि ये डबल फ्राई होगा। क्योंकि ये सब पकोड़े जो है ना, जब डबल फ्राई होता है ना तो इसका स्वाद और ज़्यादा बढ़ जाता है। तो मैं इसको निकाल के रख रही हूँ बाहर, एक बार का हो गया, अब दूसरे बार का फिर मैं दे रही हूँ और दूसरे बार का जो भी बचा हुआ था सारा इस बार मैं दे दी हूँ। और इसको भी बन पका लूँगी, मीन्स ज़्यादा नहीं पकाना है, एटी परसेंट ही। फिर इसको निकाल लूँगी, फिर जो पहले तला हुआ है उसको मैं डालूँगी, मीन्स उसको एकदम ही पकाना है। और ये जो है ना एकदम ही मीडियम फ्लेम पे कर रही हूँ क्योंकि हाई फ्लेम पे ठीक नहीं होता है। और ये देखिए ये जो है ना दो बार दोबारा जो मैंने दिया था वो भी हो चुका है, इसको मैं निकाल लूँगी। और जो पहले जो मैं फ्राई करके निकाली थी उसको फिर से मैं डालूँगी कढ़ाई में, जब तेल गर्म हो जाएगा तो। देखिए तेल एकदम ही गर्म है। <clears throat> नहीं अभी ये तो सेकंड वाला ही है, इसको निकाल लूँगी, फिर दोबारा मैं तल लूँगी। तो इससे एकदम ही कुरकुरा पकौड़ा होता है, बाहर से एकदम ही क्रिस्पी, अंदर से सॉफ्ट होता है। और दोस्तों ये वीडियो थोड़ा लेट जा, जा रहा है आप लोगों के पास, तो सॉरी क्योंकि मैं सत्संग में चली गई थी, इसी वजह से वीडियो अपलोड नहीं कर पा रही थी। दो दिनों तक सत्संग था तो और आप लोग के पास सत्संग का भी ब्लॉग आएगा, आप लोग देखना और इन्जॉय करना। हम लोग को बहुत ही अच्छा लगा सत्संग जाकर, तो इसी वजह से मैं जो है ना दो दिन उधर ही व्यस्त रही, तो मैं वीडियो डाल ही नहीं पाई, डालने का टाइम ही नहीं मिला। तो इसी वजह से जो है ना ये फ्राइडे का वीडियो है, आप लोग के पास आज जाएगा, मीन्स थोड़ा लेट जाएगा। तो क्या करूँ गाइस, कभी-कभी ऐसा हो जाता है। आज मुझे, ए, मुझे टाइम ही नहीं मिल पा रहा था और आज भी हिम्मत नहीं हो रही थी, फिर भी मैं सोची चलो डाल ही देती हूँ।
दोस्तों देखिए ये पकौड़े बनकर तैयार है और एकदम ही कुरकुरा है और बहुत ही टेस्टी लगा खाने में और चटपटा जैसा है क्योंकि इसमें हरी मिर्च डला हुआ है और अदरक भी है, तो बहुत ही टेस्टी लगा, अच्छा लगा। और अगर आप लोग vrat करते हो तो ये रेसिपी बना के खा सकते हो, या फिर लहसुन प्याज नहीं भी खाते हो तो ये पकौड़े बनाकर खा सकते हो। कौन कहता है बिना लहसुन प्याज का पकौड़े नहीं बनता है। देखिए इतना टेस्टी पकौड़े बना है और मेरे घर में सबको ही बहुत ही अच्छा लग रहा है सबको। देखिए मैं एक खा के बताती हूँ। बहुत ही टेस्टी है, बाहर से कुरकुरा है, अंदर से सॉफ्ट है, चूंकि आलू बॉयल्ड है इसीलिए। एक बार आप भी इसी तरीके से पकौड़े बनाइए और खाइए।
और अभी देखिए रिया भी खा रही है, रिया को भी बहुत अच्छा लगा, लक्ष्य भी खाया, सब कोई खाए, सबको बहुत ही अच्छा लगा।
दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा? अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए take care and bye bye.